श्री Krishna भगवान की जय, ठाकुर जी महाराज की जय, पुरुषोत्तम मास की जय, पुरुषोत्तम भगवान की जय, पुरुषोत्तम महात्म्य की जय। पुरुषोत्तम मास महात्म्य में तेईसवें अध्याय में आगे कहा गया है, राजा बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, पुरुषोत्तम मास में दीपक दान का क्या फल है, कृपया करके कहिए। वाल्मीकि जी बोले, हे राजन, जिस पाप नाशनी कथा सुनने से पांच प्रकार के पाप दूर हो जाते हैं उसे सुनो। सौभाग्य नगर में सत्यवक्ता, बुद्धिमान, पराक्रमी चित्रबाहु नाम के एक प्रसिद्ध राजा हुए। वह राजा सहनशील, सब धर्मों को जानने वाले, शीलवान, रूपवान, दयालु, ब्राह्मण भक्त, भगवत चरित्र सुनने वाले, अपनी स्त्री से प्रेम करने वाले, पशु, पुत्र, हाथी, घोड़ा, रथ एवं पैदल सेना वाले तथा धन धान्य से युक्त थे। अपनी रानी के साथ युवक राजा पृथ्वी तथा पृथ्वी का शासन कर रहे थे। वह श्री Krishna के अतिरिक्त और देवता को नहीं मानते थे। एक दिन चित्रबाहु ने दूर से आते हुए मुनिश्रेष्ठ अगस्त्य जी को देखा। तब दंडवत प्रणाम करके विधि पूर्वक पूजन किया और प्रेम पूर्वक आसन पर बैठाकर विनय पूर्वक बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, आज मेरा जन्मदिन है। आज मेरा जन्मदिन, राज्य भवन सब सफल हुए, जो श्री Krishna सेवक आप मेरे यहाँ पधारे। तारों की चमक तभी तक है जब तक सूर्य उदय न हो। इसी प्रकार अन्य ब्राह्मण भी तभी तक पूजनीय हैं जब तक वह वैष्णव न हो। अगस्त जी बोले, हे चित्रबाहु, तुम धन्य हो तथा तुम्हारी प्रजा भी धन्य है जो तुम सरी के वैष्णव राजा से रक्षित है। तुम उस राज्य में न रहो जहाँ वैष्णव राजा न हो। सूने वन में रहना ज्यादा उचित, किंतु अवैष्णव राजा कहना अच्छा नहीं है। भले आदमी उसे ही राजा कहते हैं जो श्री Krishna के चरण का आश्रयी हो। उसके ही राज्य में प्रजाजन सुखी होते हैं। हे राजन, आज मेरे नेत्र सफल हुए जो तुमको देखा तथा वाणी भी सफल हुई जो तुमसे बातचीत की। इस राज्य का आप पालन करिए, मेरी यह मेरी आज्ञा है। मैं जाता हूँ। नारायण बोले, इस प्रकार कहकर जब अगस्त ऋषि जाने को तैयार होने लगे तब पतिव्रता रानी ने आगे आकर उन्हें भक्ति पूर्वक प्रणाम किया। अगस्त जी बोले, सौभाग्यवती हो। इस प्रकार आशीर्वाद दिया। मुनि को सिर झुकाकर हाथ जोड़कर पुनः चित्रबाहु बोले, मेरे पास अटूट ए संपत्ति, अकंटक राज्य, पतिव्रता, आज्ञाकारिणी स्त्री किस पुण्य से प्राप्त हुई है? श्री नारायण बोले, जब राजा ने इस प्रकार मुनि से निवेदन किया तब मुनि एकाग्र मन से ध्यान कर बोलने लगे। अगस्त जी बोले, मैंने तुम्हारे पूर्व जन्म का सब चरित्र जान लिया है, वह सब इतिहास तुमसे कहता हूँ, सुनो। चमत्कार न-, नगर नामक नगर में तुम शूद्र जाति में मणिग्रीव नाम के प्रसिद्ध और जीव हिंसा करने में लगे हुए थे।
नास्तिक दुष्ट स्वभाव, पराई स्त्रियों को छीनना, किए हुए उपकार को कभी न मानना, शिष्टाचार रहित तुम स्वभाव से ही ऐसे थे। और जो इस समय यह स्त्री है, यही पूर्व जन्म में भी तुम्हारी स्त्री थी, जो मन वचन कर्म से पति परायण तुम्हारी स्त्री रही थी। पाप कर्म के कारण तुम्हें भाई बंधुओं ने जाति से अलग कर दिया। राजा ने भी इसी अपराध के कारण तुम्हारा धन छीन लिया और जो बाकी कुछ बचा था वह भी सब भाई बंधु ले गए। इस प्रकार धन नष्ट होने पर तुम्हारी पुनः बहुत से धन पाने की इच्छा हुई। धन नाश होने पर भी इस सती स्त्री ने तुमको कभी नहीं छोड़ा, किंतु अन्य जनों से तिरस्कृत होने के कारण तुम नगर छोड़कर वन में चले गए। वन में जीवों को मारकर अपना निर्वाह करने लगे। हे राजन, उस समय भी तुम्ही पत्नी तुम्हारे ही साथ थी। इस समय एक समय मणिग्रीव धनुष बाण लेकर वन में शिकार की खोज में गया, जहां पर बहुत से मृग आदि पशु रहते थे। उसी मनुष्यहीन जंगल में रास्ता भूले एक महायोगी उपदेव जी अत्यंत घबराए हुए घूम रहे थे। दोपहर का समय हो गया था, रास्ता मिल नहीं रहा था। उनको प्यास के कारण व्याकुल होकर वो जमीन पर गिर पड़े तथा बेहोश हो गए। हे राजन, उनकी मरणावस्था मरणासन अवस्था हो चुकी थी। उस समय तुम वहां पहुंच गए। रास्ता भूले बेहोश उन ब्राह्मण को देखकर तुम्हें दया आ गई। तुम उन्हें उठाकर अपने स्थान पर ले आए। तुम दोनों ने उनकी काफी अच्छी सेवा की। थोड़ी देर बाद उपदेव जी को होश में आए तो बड़ा आश्चर्य हुआ। कहने लगे, मैं तो वन में था, यहाँ कौन लाया? श्री नारायण बोले, हे देव, तब मणिग्रीव ने कहा, आप घबराए नहीं, यहाँ कमलियों से भरा सुंदर स्वच्छ शीतल जल से भरा हुआ तालाब है। आप वहीं चलकर स्नान करें, प्रातः कर्म से निवृत्त होकर फलाहार एवं जलपान करें, फिर सुखपूर्वक विश्राम करें। अगस्त्य जी बोले, उपदेव जी ब्राह्मण होश में आने पर मणिग्रीव की बात सुनते हुए स्वस्थ होने पर प्यास लगने के कारण उठे। तब मणिग्रीव ने उनको सहारा देने के लिए भुजा पकड़ाई। उसी के सहारे वह ब्राह्मण तालाब तक पहुंचे। हे राजन, किनारे पर पुनः विश्राम करने लगे। तालाब के किनारे वटवृक्ष की छाया में विश्राम के बाद स्नान कर नित्य कर्म कर वासुदेव भगवान का पूजन में लग गए। तदंतर देवता तथा पितरों को तर्पण किया। बाद में शीतल जलपान कर उसी वट वृक्ष के नीचे आ बैठे। तब स्त्री के साथ मणिग्रीव ने आकर मुनि को प्रणाम किया तथा उनका सत्कार किया। और मणिग्रीव बोले, हे ब्राह्मण, हमारा उद्धार करने के लिए आज आप यहाँ पधारे हैं। आपके दर्शन मात्र से मेरे पाप दूर हो गए हैं। यह कहकर अपनी स्त्री से बोला, अरे सुंदरी, पके हुए जो आम के फल हैं वह शीघ्र लेकर आओ, देर न करना और जो भी कुछ फल हो वो भी ले आना। इस प्रकार अपने स्वामी के वचन सुन वह पतिव्रता शीघ्र ही उठकर आश्रम के कंद फल आदि ले आई और ब्राह्मण के सम्मुख लाकर रख दिए। मणिग्रीव बोले, हे श्रेष्ठ मुनिजन, इन फलों को स्वीकार करें तथा हम दोनों को कृपया कृतार्थ करें। उपदेव जी बोले, हे भले आदमी, मैं तुमको नहीं जानता, तुम कौन हो, अपना परिचय दीजिए। मणिग्रीव बोले, ब्राह्मण श्रेष्ठ, मैं एक शूद्र जाति का हूँ, मणिग्रीव मेरा नाम है। अपने जाति भाइयों ने मेरा त्याग कर दिया है। इस प्रकार उसके वचन सुनकर ब्राह्मण ने फलाहार कर लिया। उनकी आत्मा बड़ी प्रसन्न हुई। तदंतर जल पिया। तब जल पान कर ब्राह्मण सुखपूर्वक बैठ गए। तब मणिग्रीव उनके चरण अपनी गोद में रखकर दबाना प्रारंभ कर दिया। और मणिग्रीव की जहाँ हिंसक जीव विचरण कर रहे हैं, जल भी प्राप्त नहीं है, वहां आप कैसे पधारे? उपदेव जी बोले, हे महाभाग, मैं ब्राह्मण हूँ। प्रयागराज जाते हुए इस दारुण वन में आकर रास्ता भूल गया था। वहां मैं थक गया था, जोर से प्यास लगी थी और मरणासन था। तभी तुमने मुझे जीवन दान दिया। हे मणिग्रीव, तुम दोनों स्त्री पुरुष ने इस घोर वन में वास क्यों लिया, यह तो मुझे बता दो। कदाचित मैं तुम्हारे किसी दुख को दूर कर सकूं। अगस्त जी कहने लगे कि इस तरह उपदेव जी की ललित वाणी सुनकर पत्नी के ही समक्ष अपने मन में अपने दुख दारिद्र्य की मुक्ति की लालसा के लिए मणिग्रीव अपने कर्मों और उस उनके फलों की प्राप्ति का संपूर्ण गाथा उपदेव जी को सुनाने लगा। बोलो पुरुषोत्तम भगवान की जय। पुरुषोत्तम मास महात्म्य का तेईसवां अध्याय यहाँ पूर्ण हुआ। चौबीसवें अध्याय में आगे हम पढ़ेंगे कि मणिग्रीव ने क्या कहा। राधे Krishna, राधे Krishna, राधे Krishna.